एक दादाजी गर्मियों के महीने में मछलियाँ पकड़ने का कुछ व्यवस्था लेके आते हैं और आज के दिन दादाजी बहुत खुश होते हैं, लेकिन देखा जाए तो बहुत सारे बोतल भी अपने साथ लेके आते हैं कुछ इस प्रकार से देखिए। और दादाजी मछली मारने का हथियार भी लेके आते हैं जो सभी बोतल में बना होता है। तो देखिए दोस्तों, दादाजी जो है कि अपने काली पॉलिथीन में से मछली का चारा निकाल लेते हैं, लेकिन इसमें तो झींगा होता है। और दादाजी जो है कि देखिए कुछ इस प्रकार से हमें दिखाते हैं। दिखाने के बाद दोस्तों देखिए सभी बोतल में जो है कि कटिया लगा होता है और कटिए में जो है कि इस झींगे को फंसा देते हैं ताकि मछली में आसानी तरीके से पकड़ सकूँ। और दादाजी जो है कि सभी बोतलों में मछली का चारा फंसा लेते हैं। उसके बाद जो है कि दादाजी जाने लगते हैं नदी के पास। तो चलिए देखते हैं किस तरीके से जो है कि दादा मछली पकड़ते हैं। तो देखिए दोस्तों, दादाजी जो है कि पानी के अंदर आ चुके हैं। उसके बाद देखिए इधर पानी के ऊपर जो कचरा है दोस्तों उसे साफ कर रहे हैं अपने हाथ के मदद से। तो देखिए एक बोतल को लेते हैं और बोतल को उल्टा करके पानी के अंदर डाल देते हैं कुछ इस प्रकार से। तो देखिए कुछ इस प्रकार से दादाजी जो है कि उल्टा बोतल पानी के अंदर डाल देते हैं। उसके बाद दादाजी जो है कि आगे की तरफ जाने लगते हैं और देखिए कुछ इस तरीके से अपने हाथ के मदद से कचरा साफ करते हैं। फिर उधर जो है कि उल्टा बोतल जो है कि पानी के अंदर डाल देते हैं। तो देखिए दोस्तों, दादाजी जो है कि कुछ दूरी दूरी पे इसी तरीके से बोतल को पानी में डाल के चले जाते हैं। तो देखिए दोस्तों, इधर दादाजी जो है कि फिर से आ गए हैं तीन घंटे बाद। तो देखिए अपने साथ जो है कि प्लास्टिक का भगोना भी लेके आ रहे हैं। उसके बाद देखिए दादाजी चेक कर रहे हैं कि मछली फंसी है या फिर नहीं। तो देखिए कुछ इस प्रकार से दादाजी देख रहे हैं। उसके बाद देखिए दोस्तों, एक मछली फंस गई होती है। तो देखिए बहुत ही अच्छे तरीके से दादाजी ने अपना काम किया है और देखिए बहुत ही आसानी तरीके से एक मछली भी फंस गई है। इसी तरीके जो है कि दोस्तों सभी की सभी बोतल में जो है कि मछली फंस गई होगी। तो चलिए दोस्तों, अगर आपको जो है कि यह वीडियो अच्छा लगा हो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो, बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि आने वाला वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो चलिए दोस्तों, आज के लिए इतना, तब तक के लिए धन्यवाद।